हेलो दोस्तों, all in one T channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है Bihar B.Ed 2019 counselling से संबंधित। दोस्तों, अगर आपका कॉउंसलिंग छूट गया है, अगर आपका कॉउंसलिंग नहीं हुआ है, तो दोस्तों आ गया आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट। दोस्तों, आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए। आप लोग अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दे। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑफिशियली नोटिफिकेशन और प्रेस विज्ञप्ति दोनों जारी कर दिया गया है। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं सीईटी बीएड 2019 से संबंधित। दोस्तों देख सकते हैं कॉउंसलिंग में अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों के लिए अति आवश्यक सूचना आ चुकी है। मुझे बहुत सारे मेल और कमेंट्स मिल रहे थे और आप लोगों के लिए काफ़ी अति आवश्यक सूचना आ चुकी है। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं नालंदा खुला विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2019 के सफल उम्मीदवारों के लिए दिनांक 20 अप्रैल, 22 अप्रैल और 24 अप्रैल को आयोजित कॉउंसलिंग में किसी कारण से उपस्थित नहीं हो पाए थे, यानी कि अनुपस्थित रह गए थे, वैसे छात्रों के लिए राहत भरी खबर है और उनकी राहत को ध्यान रखते हुए ऐसी मौका जो है उन लोगों को दोबारा से दिया जा रहा है। दोस्तों देख सकते हैं कि मौका जो है पुनः दिया जा रहा है और वैसे अभ्यर्थी जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है, ऐसे अभ्यर्थी दिनांक 27 अप्रैल को प्रातः 10 बजे से संध्या 6 बजे के बीच में ज्ञान भवन उत्तर गांधी मैदान पटना में आपको जाकर अपने सारे प्रपत्र यानी कि सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको वहां पे जाना है और आप सभी अपना कॉउंसलिंग जो है करवाएंगे। दोस्तों, जिन लोगों का कॉउंसलिंग छूट गया है, किसी न किसी कारण से आप लोग जो है कॉउंसलिंग में नहीं जा पाए हैं, तो दोस्तों आ गई है आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट। और आप सभी जो है 27 अप्रैल 2019 को आप सभी जो है 10 बजे सुबह से लेकर संध्या 6 बजे के बीच में ज्ञान भवन में जाकर आप सभी जो है कॉउंसलिंग करा सकते हैं। साथ ही दिनांक 20, 22 और 24 अप्रैल के वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने कॉउंसलिंग शुल्क पूर्व में जमा नहीं किया है, वे कॉउंसलिंग शुल्क एवं सीट एक्सेप्टेंस फी दोनों एक साथ एसबीआई कलेक्शन के माध्यम से सीईटी बीएड फंड में counselling com seat acceptance fee link को खोलकर अपना फी जो है जमा करेंगे। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि सीट एक्सेप्टेंस फ़ी भी आपको जमा करना है काउंसलिंग के लिए। अभ्यर्थियों ने दिनांक 11 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच में काउंसलिंग शुल्क जमा कर दिया है। वे अभ्यर्थी जो है केवल सीट एक्सेप्टेंस फ़ी जो दो हज़ार रुपये है उसको पे करना है। और अगर आप काउंसलिंग फ़ी नहीं जमा किए हैं तो आपको दोनों फ़ी आपको पे करना है, ठीक ना। काउंसलिंग फ़ी भी और counselling cum seat acceptance fee, दोनों फ़ी आपको पेमेंट करना है। उसके बाद आप लोग जो है काउंसलिंग में जा पाएंगे। उसके बाद जब आप फ़ी पेमेंट कर लेंगे तो उसका रिसिप्ट आप प्रिंट आउट जो है लेकर जाना होगा, दिखाने के बाद ही आपका काउंसलिंग होगा। यह अंतिम अवसर है, इसके बाद किसी भी परिस्थिति में कोई मौका नहीं दिया जाएगा। ज्ञात हो कि इस अवसर को चूकने पर उनके रिक्त स्थान को मेधा सूची के आधार पर चयनित दूसरे अभ्यर्थियों को आवंटित कर दिया जाएगा। सभी अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि वे वेबसाइट पर मांगे गए सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है काउंसलिंग में उपस्थित होवे। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि वैसे स्टूडेंट जिन्होंने अपना काउंसलिंग नहीं करा पाए हैं, काउंसलिंग छूट गया है, किसी न किसी कारण से उनको डेट नहीं मालूम चला है या डॉक्यूमेंट्स नहीं मिल पाया है, वैसे अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आ चुकी है। और आप सभी जो है 27 अप्रैल 2019 को सुबह के 10 बजे से लेकर 6 बजे तक शाम के आप लोग जो है काउंसलिंग करा सकते हैं। काउंसलिंग में जाने से पहले अगर आप काउंसलिंग फ़ी पेमेंट नहीं किए हैं तो आप काउंसलिंग फ़ी पेमेंट कर लीजिए। उसके बाद सीट कॉम एक्सेप्टेंस फ़ी अगर आप पेमेंट नहीं किए हैं दोस्तों, आप उसको भी पेमेंट कर लीजिए और उसके बाद आप जो है सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर काउंसलिंग कराने के लिए जाइए। दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी के लिए आ रही है। अगर दोस्तों आप नहीं जाते हैं तो आप किसी अन्य सफल अभ्यर्थियों के आधार पर मेधा सूची का निर्माण किया जाएगा और आप जो है वंचित रह जाएंगे एडमिशन से। दोस्तों, ये है महत्वपूर्ण अपडेट। पूरी अपडेट जानने के बाद अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए जिन्हें ये जानकारी नहीं है वो लोग भी जानकारी ले और काउंसलिंग कराने के लिए जाएं। तो दोस्तों, इस वीडियो में यहीं तक। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।